हाउस में मारपीट मामले में दिल्ले पुलिस ने केचरिवाल के पीए विभाव कुमार को गिरफतार कर लिया है। स्वाधी मारपीट मामले में बिज़पी सांसाइद रविशंकर पुरसाइद ने कहा कि इससे बड़ी कोई बेबुनियाद बात क्या हो सकती है कि पहले संजय सिंग ने आकर कहा गलत हुआ है और जब पुलिस जो रही है तो स्वाधी मारवाल के खिलाफ क्या क्या आरोप लग हुआ है इससे बहुत दुखित है हमारे कैजी रिवाल जी अब जब पुलिस की जाच हो रही है तो उस जाच पर अब उसके खिलाफ क्या-क्या आरोप लगाय जा रहे हैं तो क्या कैजी रिवाल जी की पार्टी में साधारन महिलाओं की बात भूल जा, अपनी महिला सांसत के साथ ये अभद्रता होती है दुश्व विद्याले से पढ़ाई की बाद पत्रकारिता करने वो दिल ली गया था इस दोरान वे अर्विंद के जीवाल के संपर्क में आए और सरकार बनने पर वे सीम के आप तो सचीव बन गए विफाव की गिरफतारी के बाद उनके पिता फरेशान है वहीं गाउं में भ परिवार के बारे में भी सही में जाकर देखिया कहीं हर आद में करते हैं बलकि किसी कर तकलीत महीं होने रहा है तो कर रहा था कि पपाजी हम तो नस्ता कर रहे थे तो आई ची उत्मा बहुत बड़ा कान करने के लिए तो गाड़ों लोग रोका हम गये वहां तो गाड़े तमकरी चल चलिए गया है अब उनको जेल भेजबाते हैं देखे बेभाव जी एक सोसल परिवार से हैं बीशु दूरुप से इनका फेमिली किसान रहा है और बेभाव जी के पिता जी दो-तिन भाई थे वो लोग सियार्पियक में थे और किसी को राइनीती को भाजन बना द इनका फेमिली का इतिहास है कोई किसी से पुछिएगा तो यह स्वेशल मिंगा और गरीवों के साथ यह परिवार हमेशा खड़ा रहा है तिली के मुखमंत्री अर्विंद केजरवाल के आवास पर स्वाती माहिवाल के साथ जो मामला हुआ उस मामले में जो आरोपी है अ कुला के लोग बात करनें से बच रहे हैं लेकिन उनके पिता से श तरह बाठ हुई है उनका कहना है कि 15 साल से ओम में पूत्र जो है वह निर्दोस है और इस तरह ये उनका गाव है और इस गाव में हुई बच्पन बीता है बाद में उन्होंने बीवटी उसे परहाई किया और विभव उसके बाद दिल्ली में जाकर पतरकाईता की भी परहाई की और वहां जाकर बाद में अर्विंद के जिर्वाल से जुर गया लगा 15 सालों तक से अर्व पुलिस बड़ी खबर है इस वक्त की रिमांड पर ले सकती है रिमांड की मांग कर सकती है क्योंकि विभाव को कोट में पेश करने वाली है पुलिस और कुछ दिन की रिमांड मांग सकती ताकि उनसे और भी पूछताच इस पूरे मामली पर हो पाए